तो नमस्का दोस्तों सागत अब का हमारे च्छनल लेटियोरड फार्विंग में दोस्तों जो हमारा जो खेत है उसमें हम मक्का लगा रहे हैं और मक्का की दो वैराइटी लगाएंगे इसमें एक तो पानियर 18-99 लगाएंगे और दूसरी वैराइटी दो है वो नवाब लगाएंगे इस खेट में मक्का लगाने से पहले हम खेट में जुताई कर रहा है यह देखें आप जुताई करते हैं हम इसमें लगा रहे हैं फिरोडान जिदा के फिरोडान तीजी कार्भो फिरोडान 3% CG इंकैपसुलेटेड इंस एक्रेस्टल कम्पनी का है यह देखें आप यह जो है अभी एकस्वाइर भी निवह पांच अगस 2013 को एकस्वार होगा इस तरीके सेंक अधाय हो रही है इसकी कटाई होने के बाद इसको यहां पर डाला जा रहा है यह यह पंदर भी नंदधर कलो फि यहां पर जो है Karbuffy All day क्रश्टी यह वह बखेट रहे हैं और वह बखेट जो इस तरीकि aspra एक की इसको कार्वार लिया और लेकर वंगली इस तरीके से हात से म्तिंदै आहां आ यह देखां आ यह वह भाइज तस्सकर गढ़ां फोग हो कि यहां पर हमने जो है कार्वो फ्यूरान क्रेस्टल कंपनी की बेखेडने के बाद ड्यूपी यूरिया पोटार्स यह सब हमने लगा रखा है इसमें और यहां पर हम आज मक्का की गुलाई करने स्टाट कर रहा है मक्का जो हम लगा रहे हैं पाइनियर का 1899 यह देखें आप पाइनियर का 1899 बीज है इसकी पैदावार जो हमने साथ से आतकुंड्र ली बताई है उन्हाने चार्ग लोगी यह पैकिंग है यहां पर जो मक्का जो हम गुलबा रहे हैं वो गुलबा रहे हैं मतलब हाथ से हाथ से मक्का गुलबाने का तरीका यह होता है कि एक आदमी जो सवाग मक्का की जो है पीछे से लोग खुर्पी से गड्डा करके उसमें बीज डालते जाते हैं तो एक बीज से दूसरी बीज की जो दूरी है वो लगबग आठ से नौ इंची है आठ इंची पर एक बीज पड़ा हुआ है और जो एक पटला जो जो से बोलते हैं जिस अधुलेने के बाद खुर्पी से गड़ा कर रहा है गड़ा करने के बाद उसको जो है बीज को डाल दीजा रहा है और यह क्या पैदावार इसकी रहेगी बो भी आपको दिखाया जाएगा इसमें यह जो है हाट से मक्का लगाते हैं उसकी पैदावार मसीन के मुकाबले ज कि मक्का अठारे निन्न यान्वे और इधर का जो छेविए के खेते हैं इसमें हम लगाएंगे नवाब कंपनी का मक्का और दोनों का पैदावार में क्या अंतर है वो आपको दिखाएंगे यहां पर हम जो मक्का गुल लें उसका आपको वीडियो दिखा दे रहे हैं कि मक्का यहां पर गुलाई हो रही है वो कौन से मक्के की हो रही है यहां पर हम जो मक्का लगा रहे हैं वो प्रिभाद सीट्स का नवाब हाइवरेड माईज सीट्स पैकिंग है इसकी वो चार केजी की है और एकीसो साट रुप्य मर्पी है यह देखें आप और इसको हम इस छेवि यहां पर मक्के की गुलाई हो रही है यहां पर एक बीज से दूसरी बीज की जो दूरी है वो लगबग आठ इंची के करीब रखी गई है इस तरीकी से गुलाई करके पूरे घ्रद्व में गुलाई करेंगे और क्या पैदावर होगी वो भी आपको बताएंगे